Hello guys, welcome back to the another vlog. और ये फाइनली Dishwasher का जो हम लोगों ने कंप्लेंट डाला था तो ये mechanic आ गया है। अभी ये चेक करेगा कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। एक्चुअली पहले तो हम लोग दिखा चुके थे कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है, बट उन्होंने बोला कि काफ़ी टाइम हो गया है तो इसके लिए वापस से वो आएगा जस्ट एक फॉर्मेलिटी के लिए। तो ये mechanic आया और इसने फिर अब ये इसको उठा के साइड में रखेगा और वापस से चेक करेगा। इसने ये नीचे का पार्ट इसका ओपन करा है तो ये वापस से देखेगा कि क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है, पता नहीं है, कुछ तो लेके आया था अपने साथ में, उसके साथ में। इन भैया ने चेक किया वापस से तो वही सेम इशू निकला जो मोटर हमारी जल गई थी। तो हमारा जो ये Dishwasher है ये है fourteen setting, fourteen place settings का। इसमें ट्वेल्व प्लेस सेटिंग्स का भी आता है और एक टेबल टॉप वाला भी आता है। उसमें अलग-अलग वैरायटी रहती है, जैसी आपको ज़रूरत रहती है अपन उसके हिसाब से ही ख़रीदते हैं। टेबल टॉप वाला थोड़ा छोटा रहता है, उसमें सिर्फ जो प्लेट, चम्मच, ग्लास ये सब चीज़ें होती है ना, स्पून वगैरह, छोटे मोटे बर्तन, तो उसमें वही आ सकते हैं। और ट्वेल्व सेटिंग्स का कैसा रहता है, सेटिंग्स मीन्स ऐसा रहता है जितना वो बड़ा रहेगा अंदर से, है ना, तो वो भी मतलब बड़ा रहता है। उसमें थोड़े बहुत जैसे चाय के जैसे छोटे-छोटे पतीले हो गए वो सब आ सकते हैं, बड़े वाले प्लेट्स हो गए वो सब आ सकते हैं। और ये जो फोर्टीन वाला होता है ये सबसे बड़ा होता है, आ, ये होटल्स वगैरह में भी यूज़ होता है, तो इसीलिए हम लोगों ने बड़ा लिया कि ताकि फैमिली हमारी छोटी है तो उसमें सारे मतलब मेरे मोस्टली बर्तन तो आ जाते हैं। खाली जो कुकर होता है अपना, मैं वो भी रख सकती हूँ, पर वो क्या है अंदर इतना स्पेस नहीं होता ना, कुकर ही सारा स्पेस ले लेगा, तो बड़ा बर्तन तो करना, करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती, तो मैं हाथ से कर लेती हूँ। कढ़ाई हो गई, कुकर हो गया और चकला बेलन, लेकिन मैं इसी में डाल देती हूँ। तो बहुत से लोगों को ये मिथ रहता है कि भाई Dishwasher में बर्तन अच्छे से क्लीन नहीं होते, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। इसमें बर्तन बहुत अच्छे से वॉश होते हैं। प्लस सेवेंटी डिग्री, उसमें अलग-अलग डिग्रीज़ दी रहते हैं, फोर्टी डिग्री, फिफ्टी, सिक्सटी, आपके अकॉर्डिंग अगर आपको जो साइकिल अच्छा लगता है उसमें सब रहता है, इतना साइकिल इतने घंटे का होगा उसके अकॉर्डिंग आप लगा सकते हो। मैं सेवेंटी डिग्री वाले पे ही वॉश करती हूँ, क्योंकि क्या होता है ना कि हम लोग कभी-कभी बर्तन पानी से अच्छे से नहीं निकाल सकते।
तो
तो इसमें क्या होता है ना कि बर्तन थोड़ा सा आपको एक पानी से निकालना होता है, ये बात तो है, पर क्या है अगर आप बिज़ी हो नहीं निकाल सकते एक पानी से, तो क्या करना चाहिए कि उसको ज़्यादा गर्म पानी वाला जो रहता है ना वो करके उसमें वॉश कर लेना चाहिए, तो अच्छे से वॉश होगा। और फिर शाम हो गई तो बच्चे ज़िद कर रहे थे कि गार्डन लेके आओ, तो मैं इनको गार्डन लेके आ गई। तो बहुत ज़्यादा गर्मी थी, फिर ये बोलने लग गई कि मुझे जूस चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए, और पता नहीं इसको कुछ कुछ मुझे बोल रही थी कि मम्मी वीडियो निकालो, मैं ऊपर चढ़ूँगी तो ये करो, वो करो, उसका अपना एक अलग ही चालू रहता है कि बस सारा टाइम इसको बहुत अच्छा लगता है कि मैं इसका बस वीडियो निकालती रहूँ। तो अभी ये मुझे ऊपर चढ़ के दिखा रही कि देखो मैं ऐसे चलती हूँ। और ये हम लोग नीचे आए तो सामने ही कैट बैठी हुई थी तो ये ये दोनों डर गए उसको देख के, बोलते अब हम लोग बाहर नहीं जाएँगे। तो वही मैं इनको बोल रही थी, बेटा कुछ भी नहीं करेगी, आप आ जाओ धीरे धीरे वो जस्ट बैठी हुई है एक जगह, आप लोगों का कुछ भी नहीं करेगी। बट वो लोग खड़े ही नहीं हो रहे थे दोनों के नहीं, हम लोग बस इधर ही बैठे रहेंगे, जब ये कैट जाएगी गेट से तो हम लोग जाएँगे। तो फिर गार्डन में तनिष्क को भी पैर पे लग गई थी तो उसको मेडिकल पे लेके जाना था। प्लस मुझे भी डॉक्टर के पास जाना था, डेंटिस्ट के पास। मेरे दांत में थोड़ा प्रॉब्लम आ रहा था काफ़ी टाइम से तो मुझे दिखा तो तनिष्क को यहाँ पे मैं मेडिकल लेके जा रही हूँ और आ, मैं डेंटिस्ट के पास में जा रही हूँ अपॉइंटमेंट लेने के लिए नेक्स्ट डे का, क्योंकि पेन काफ़ी बढ़ गया था। तो ये अपनी फ्रेंड के पास मैं अनायशा को छोड़ने आई हूँ, क्योंकि उसको साथ में ले जाना, फिर वो अच्छे से बैठे नहीं बैठे, क्योंकि मुझे दांत निकलवाना था एक्चुअल में, काफ़ी पेन भर चुका था। तो हमारे घर के पास ही एक क्लिनिक है अच्छा, हिल लाइट डेंटल क्लिनिक है, बहुत अच्छा है और डॉक्टर भी काफ़ी अच्छी हैं। उन्होंने बहुत अच्छे से आ, मतलब पूरा ट्रीटमेंट बहुत अच्छे से किया, मुझे बिल्कुल भी पेन नहीं हुआ, क्योंकि बहुत जनों बहुत तरफ से मैंने सुन रखा था कि बहुत पेन होता है, पहले तो पता नहीं चलता, एनेस्थीसिया देते हैं तो पता नहीं चलता बाद में, लेकिन अच्छे से पता चलेगा जब निकल जाएगा तो। पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। बाद में भी इनफैक्ट मुझे कोई इतनी कोई तकलीफ़ नहीं हुई, उन्होंने सब अच्छे से मुझे समझाया क्या करना है क्या नहीं करना है। तो ये आप भी अगर मेरे घर के आसपास रहते हैं तो यहाँ पे आ सकते हैं और काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस था मेरा। और ट्रीटमेंट करवाने के बाद सीधा मैं चली गई घर पे। अनाइशा को पिक किया, तनिष स्कूल से आने वाला था उसको पिक किया। और अनाइशा को जब मैंने दिखाया, जब मैंने अनाइशा को दिखाया कि मम्मा का दांत निकल गया है, तो ये बहुत ज़ोर ज़ोर से रोने लग गई कि मम्मा नहीं, आपका दांत क्यों निकाल दिया डॉक्टर ने, अब हम है ना आपको मार्केट से न्यू दांत खरीद के देंगे। और वो बिल्कुल चुप ही नहीं हो रही थी, पर उसको मैंने जानबूझ के दिखाया था कि एक तो ये कि मुझे ना थोड़ा ना कम बोलना था, डॉक्टर ने बोला था कि आप बोलना ज़्यादा मत, और बच्चों के साथ तो बहुत बोलना पड़ता है, ये कर ले वो कर ले, तो इसलिए मैंने जानबूझ के दोनों को बोल दिया था कि भाई तुम लोग आज मुझे मतलब ज़्यादा बुलवाना मत, मम्मा की तबीयत ठीक नहीं है तो और आप लोग अच्छे से ब्रश किया करो। तनिष तो कर लेता है, ये थोड़ा सा इस परेशान करती है, नहीं करती है, उसको पसंद नहीं है ब्रश करना, तो आगे पीछे भागना पड़ता है, तो वो भी एक रीज़न था दिखाने का। तो बस अभी ये बस बैठी बैठी कम से कम पंद्रह बीस मिनट तो रोई थी ये कि मम्मी आपके साथ ये क्या हो गया, क्या करें, अभी आपका न्यू टीथ लेके आएंगे हम लोग।
तो बस आज के व्लॉग में बस इतना ही था। अगर आपको मेरा व्लॉग पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना।